Hello everyone, welcome back to Remarkable Studies. आज हम अपने चैनल के ऊपर डिस्कस करेंगे टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट का एक और इम्पॉर्टेंट टॉपिक। इसका मीनिंग और नीड इम्पोर्टेंस की वीडियो मैं ऑलरेडी बना चुकी हूँ, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप उसको ज़रूर चेक कर लें, उन टॉपिक्स को भी स्टडी कर लें क्योंकि वो एग्ज़ाम व्यू पॉइंट से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, चलिए अब हम आज के टॉपिक को डिस्कस करते हैं। आज का हमारा टॉपिक है significance of TQM with reference to physical resources. Physical resources के ऊपर हम पहले डिस्कशन करेंगे कि इनका मीनिंग क्या होता है, कि ये क्या रिसोर्सेज हैं। एक ऑर्गेनाइजेशन, एक स्कूल की Physical Resources को यूज़ करने में TQM की क्या सिग्निफिकेंस है, क्या इम्पोर्टेंस है, बेसिकली हम यहाँ पे वो चीज़ स्टडी करेंगे। टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट एक बहुत इंपॉर्टेंट अप्रोच है जो एक इंस्टीट्यूशन की रिसोर्सेज की क्वालिटी को इन्हांस करती है, उसको टॉप लेवल पे लेके जाती है। और उन रिसोर्सेज में आती है एक रिसोर्स, Physical Resource. इनको मैनेज करने में कैसे TQM हेल्प करता है, आज हम ये डिस्कस करेंगे। इसको स्टार्ट करने से पहले हम देख लेते हैं इसका मीनिंग Physical Resources का। Physical Resources इंक्लूड्स, क्या-क्या चीज़ें Physical Resources में आती हैं। बिल्डिंग, स्कूल के लिए बिल्डिंग होना बहुत ज़रूरी है। फिर बिल्डिंग है तो अंदर क्लासरूम्स भी होंगे, लैब होगी, क्राफ्ट रूम होंगे, प्ले ग्राउंड होगा, हॉस्टल होगा, प्रिंसिपल ऑफिस होगा, एडमिनिस्ट्रेटिव रूम होगा, मतलब कि वो रूम जहाँ पे आप फ़ी वगैरह डिपॉजिट कराते हो, या वो कमरा, वो रूम जहाँ पे स्कूल के अकाउंट्स मेंटेन किए जाते हैं, कंप्यूटर्स होते हैं, उसको एडमिनिस्ट्रेटिव रूम कह दिया जाता है। लास्ट इज़ एवी रूम्स। और बहुत सारी चीज़ें हैं, ड्रिंकिंग फैसिलिटीज़, सैनिटेशन फैसिलिटीज़, ये सारी फैसिलिटीज़ मिलके एक स्कूल को बनाती हैं और इनको कहा जाता है Physical Resources. और ये रिसोर्सेज एक स्कूल के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। अब आपने बच्चों को कंप्यूटर सिखाना है तो आपको प्रॉपर अरेंजमेंट चाहिए, कंप्यूटर रूम्स आपके पास होने चाहिए जिसको यूज़ करके आप अपने स्टूडेंट्स को पढ़ाओगे। लाइब्रेरी में डिफरेंट बुक्स हैं, तो ये पिक्चर आपको दिख रही है, ये है लाइब्रेरी की पिक्चर जहाँ पे डिफरेंट बुक्स अरेंज्ड हैं। बच्चे जो हैं वो जाते हैं, इवन स्कूल्स में तो लाइब्रेरी पीरियड्स भी होते हैं जहाँ पे बच्चे जाते हैं, अपने मनपसंद की बुक्स को लाइब्रेरी में एक्सप्लोर करते हैं और अपनी नॉलेज को एनहांस करते हैं। लास्ट पिक्चर आपको यहाँ पे दिख रही है, यहाँ पे बच्चे जो है वो खेल रहे हैं। ये जनरली किंडरगार्टन के स्टूडेंट्स हैं और किस तरह उनकी इंटेलिजेंस को डेवलप करने के लिए उनको ब्लॉक्स दिए गए हैं, आपको पिक्चर में दिख रहा होगा। फिर ये डिफरेंट एनिमल्स के वो हैं बने हुए, डिफरेंट डिफरेंट कार्टून मिनिएचर्स जिनको वो स्टडी कर रहे हैं। और छोटी क्लासेस में तो पढ़ाई आजकल इसी तरीके से कराई जाती है कि हर चीज़ का मिनिएचर दिखाया जाता है। प्रोजेक्टर्स लगे हुए हैं क्लासरूम्स में जिसमें बच्चों को उस पर्टिकुलर चीज़ की रियलिटी को समझाया जाता है और वो उनके माइंड की, के ऊपर जो है वो चीज़ बैठ जाती है। इस तरह उनको पढ़ाया जाता है। इस तरह की टेक्निक को कहा जाता है Physical Resources, जो कि एक स्कूल को बनाती है और इनको मिलाकर एक स्कूल को अच्छी तरह से चलाया जाता है। ठीक है, आगे देखिए, these are as important as human resources. जो ये Physical Resources हैं वो उतनी ही इम्पॉर्टेंट हैं जितनी कि ह्यूमन। ह्यूमन मीन्स उस स्कूल की मैनेजमेंट, उस स्कूल की प्रिंसिपल, उस स्कूल के टीचर्स, उस स्कूल का नॉन टीचिंग स्टाफ। ये सारे पर्सन्स जितने इम्पॉर्टेंट हैं उतना ही इम्पॉर्टेंट हमारी Physical Resources हैं। In fact they are complementary to human resources. जो Physical Resources हैं वो ह्यूमन रिसोर्सेज की पूरक हैं, मतलब दोनों साइड बाय साइड यूज होती हैं। टीचर क्लास में पढ़ा रहा है Physical रिसोर्स, कैसे पढ़ा रहा है? With the help of laptop. Laptop के ऊपर वो डिफरेंट चीज़ें बच्चों को दिखा रहा है। ये चीज़ें तभी पॉसिबल हैं with the help of Physical Resources. चलाने वाला कौन है? ह्यूमन बीइंग। बट वो इंस्ट्रूमेंट क्या है? एक इलेक्ट्रॉनिक चीज़, एक Physical रिसोर्स जिसको यूज़ करके वो अपने स्टूडेंट्स को पढ़ा रहा है। इसलिए यहाँ पे कहा गया है कि जो Physical Resources हैं वो ह्यूमन रिसोर्सेज की पूरक हैं, एक दूसरे के साथ मिलकर इनका काम होता है। Physical resources helps in conducting different activities of school. एक स्कूल की बहुत सारी एक्टिविटीज़ कंडक्ट कराने में हेल्प करता है हमें Physical Resources. स्कूल है, स्कूल का प्लेग्राउंड है, यहाँ पे मॉर्निंग असेंबली भी कराई जाएगी, फिर स्पोर्ट्स डे भी यहीं पे होगा, फिर अगर किसी क्लास का Physical Education का पीरियड है तो ग्राउंड में ले जाके उनको फिजिकल एक्टिविटीज़ कराई जाएंगी, गेम्स खिलवाई जाएंगी, स्पोर्ट्स एक्टिविटीज़ होंगी। इट मीन्स एक Physical रिसोर्स को हम मल्टीपल पर्पसेस के लिए यूज़ कर सकते हैं। अगर कोई फंक्शन है स्कूल में तो वो भी जनरली प्लेग्राउंड में ही कराया जाता है क्योंकि एरिया बड़ा है और काफ़ी सारी गैदरिंग जो है वहाँ पे इकट्ठी हो सकती है। इसलिए एक Physical रिसोर्स उसको डिफरेंट एक्टिविटीज़ ऑफ स्कूल के लिए यूज़ किया जाता है। If physical environment is thought-, thoughtfully created and according to the needs of students and teachers, learning will get enhanced. एक स्कूल का Physical स्ट्रक्चर अगर प्रॉपरली बनाया गया है, बिल्डिंग अच्छी तरह है, लाइटनिंग अच्छी तरह है, रूम्स बिल्कुल अच्छी तरह बनाए गए हैं वहाँ पे। साथ साथ में प्ले ग्राउंड भी है, स्विमिंग पूल भी बनाया गया है, लाइब्रेरी भी बहुत ज़्यादा अच्छी है उस स्कूल की। तो ऐसे स्कूल में टीचर्स और स्टूडेंट्स की लर्निंग द बेस्ट होती है और उनकी नॉलेज भी काफ़ी लेवल पे इन्हांस्ड हो जाती है, क्योंकि टीचर इन सारी रिसोर्सेज को यूज़ करके बच्चों को पढ़ाते हैं और उनकी जो लर्निंग है उनको डेवलप करने की कोशिश करते हैं। और यहाँ पे जो स्टूडेंट्स हैं उनकी क्यूरियोसिटी भी डेवलप होती है, डिफरेंट क्वेश्चंस उनके माइंड में आते हैं और उनको ये चीज़ सिखाई जाती है। अब साइंस का एक्सपेरिमेंट कराना है हमने उनको, एसिडिक एंड बेसिक सोल्यूशन समझाना है, तो अगर हम उन स्टूडेंट्स को लैब में ले जाएं लिटमस पेपर के थ्रू जो है ये सारी एक्टिविटीज़ कराएं कि अगर तो वो रेड टू ब्लू हो जाएगा तो वो एसिडिक सब्सटेंस या बेसिक सब्सटेंस होगा, इस तरह की उनको एक्टिविटीज़ कराई जाएं तो डेफिनेटली उनकी नॉलेज जो है वो इन्हांस्ड होगी। इस नॉलेज की इन्हांसमेंट में Physical Resources बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं उस ऑर्गेनाइजेशन की वर्किंग को इम्प्रूव करने के लिए। ठीक है, ये हो गया brief introduction of Physical Resources कि Physical Resources है क्या। अब हम बात करते हैं सिग्निफिकेंस, इंपॉर्टेंस। सिग्निफिकेंस को इंपॉर्टेंस भी कह देते हैं हम। Importance of TQM, total quality management क्या रोल प्ले करती है in the use of Physical Resources, Physical Resources को यूज़ करते टाइम एक ऑर्गेनाइजेशन में। फर्स्ट पॉइंट देखते हैं हम, resources for special students. Special student means physically handicapped, जिनके बॉडी स्ट्रक्चर में कोई प्रॉब्लम है, उनको चलने फिरने में डिफ़िकल्टी होती है, उनको फिजिकली हैंडीकैप्ड बोल दिया जाता है। विजुअली इम्पेयर्ड, जिनको दिखाई प्रॉपर नहीं देता, हियरिंग इम्पेयर्ड, सुनने में प्रॉब्लम है। ऑर्थोपेडिक मीन्स जिनकी बोन्स वगैरह वीक हैं या उनको स्पाइनल कॉर्ड में कोई प्रॉब्लम है, स्लिप डिस्क हुआ हुआ है, ऐसे स्टूडेंट्स, इनको कहा जाता है students that having special needs. They study in schools having special needs. जब ये स्कूल में पढ़ते हैं तो इनकी अपनी रिक्वायरमेंट्स बन जाती हैं जो उस स्कूल को पूरी करना लाजमी होता है, ज़रूरी होता है। ठीक है, for them unique physical resources have to be arranged. ऐसे स्टूडेंट्स के लिए कुछ इंपॉर्टेंट Physical Resources होती हैं जो उस स्कूल को अरेंज करानी पड़ती हैं, जैसे कि रैंप। रैंप आपको पता होगा, आपने हॉस्पिटल्स में भी देखे होंगे, जैसे कि वो ऐसा स्लाइड सा स्ट्रक्चर होता है जिनको चल, चलने फिरने में प्रॉब्लम होती है, उनको ईजिली व्हील चेयर के ऊपर बिठा के यहाँ से एक जगह से दूसरी जगह तक लेके जाया जा सकता है। तो जो फिजिकली हैंडीकैप्ड स्टूडेंट्स हैं उनके लिए रैंप्स का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। फिर सॉफ्ट चेयर्स, मतलब जब जिस भी चेयर के ऊपर बैठें उसके ऊपर कुशन लगा हुआ हो या सॉफ्ट सा स्ट्रक्चर हो, जिसको हम सिंपल लैंग्वेज में कह देते हैं गद्दी टाइप हो, जिसके ऊपर वो आसानी से बैठ पाए, उनको कोई प्रॉब्लम ना हो। फिर है ब्रेल सिस्टम।
ये विजुअली चैलेंज्ड स्टूडेंट्स के लिए बुक्स होती हैं जो ब्रेल लैंग्वेज में लिखी गई होती हैं, इनको वो आसानी से पढ़ सकते हैं as compare to normal books जो हम लोग पढ़ते हैं। फिर लास्ट है व्हील चेयर्स, जिनके ऊपर बैठ के वो आसानी से एक जगह से दूसरी जगह तक जा सकते हैं। आजकल तो इलेक्ट्रॉनिक व्हील चेयर्स आती हैं, बटन दबाया और वो खुद ब खुद मूव कर सकते हैं। बट कई इंस्टीट्यूशंस के पास मैनुअल व्हील चेयर्स हैं जिनको कोई पर्सन जो है वो ऑपरेट करता है और फिर उन पर्सनस को एक जगह से दूसरी जगह तक ले जाया जाता है। Under TQM approach, it is considered that all schools should have these facilities so that education can be given without any hindrance. TQM approach ये कहता है कि हर स्कूल के पास ये फैसिलिटीज़ होना ज़रूरी है ताकि वो ऐसे स्टूडेंट्स को बिना कोई प्रॉब्लम के एजुकेशन प्रोवाइड कर पाए। अब यहाँ पे आप एग्जांपल देखिए, एक स्टूडेंट है वो, अ, फिज़िकली हैंडीकैप्ड है, उसको चलने फिरने में प्रॉब्लम है, उसके पेरेंट्स उसको स्कूल गेट पे ड्रॉप करके जाते हैं। अब वो स्कूल के पास कोई व्हील चेयर नहीं है, कोई और फैसिलिटी नहीं है। अब वो स्टूडेंट जो है वो स्कूल के गेट से अपने क्लासरूम तक जाता है, उसको बहुत डिफ़िकल्टी होती है जाने में क्योंकि उसके लिए चलना फिरना इतना ज़्यादा इजी नहीं है। तो यहाँ पे वो बच्चा डीमोटिवेटेड हो जाता है, उसका स्कूल आने को मन नहीं करता, वो बहाने बनाता है, वो सोचता है कि इतना ज़्यादा मुझे चलना पड़ेगा, इससे अच्छा यही है कि मैं स्कूल में ना जाऊँ। सेकेंड केस, स्कूल के पास व्हील चेयर्स हैं, बच्चे को पेरेंट्स ड्रॉप करके गए, स्कूल वालों ने व्हील चेयर्स की अरेंजमेंट की है, गेट पे उसको व्हील चेयर पे बिठाया गया और उसको उसकी क्लास में ड्रॉप कर दिया गया। अब ये स्टूडेंट मोटिवेटेड होगा, उसके अंदर एक तरह का एंथुसियाज्म होगा कि मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं होती चलने फिरने में, आराम से मैं गेट से क्लासरूम में जाता हूँ और फिर क्लासरूम से अगर मुझे कहीं और जाना हो तो व्हील चेयर्स की अवेलेबिलिटी है, आराम से मुझे वहाँ के जो, अ, पियन्स हैं या वहाँ पे जो, जो भी उन्होंने पर्सनस रखे हैं वो मुझे हेल्प करते हैं एक जगह से दूसरी जगह तक जाने के लिए। तो उस टाइम पे उस स्टूडेंट की मोटिवेशन जो है वो ज़्यादा होगी और वो आराम से जो है वो पढ़ाई में ध्यान देगा। इसलिए TQM अप्रोच ने बोला कि Physical Resources का स्पेशल नीड स्टूडेंट्स के लिए अवेलेबल होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और TQM अप्रोच ने इंस्टीट्यूशंस को ये बोला, स्कूल्स को बोला कि आप अपने स्टूडेंट्स के रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग ये मटेरियल अपने पास रखो। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट कन्फर्मिटी। कन्फर्मिटी का मतलब होता है मैचिंग, या इसको मैच कह दिया जाता है कि एक रिक्वायरमेंट दूसरी चीज़ के साथ मैच होनी चाहिए। जैसे हम मैच द कॉलम करते हैं ना, ए कॉलम इधर बी कॉलम इधर, तो ए वाले कॉलम को बी वाले कॉलम की आइटम्स के साथ ऐसे मैच करना। तो कन्फर्मिटी का मतलब कुछ ऐसा हो जाता है कि मैच करना आइटम्स को। TQM focus on the conformance of school requirements with availability of resources. TQM ये कहता है कि एक स्कूल की जो रिक्वायरमेंट्स है ना उसके अकॉर्डिंग उसके पास Physical Resources अवेलेबल हों। अब एक स्कूल है, उसने ये प्रोविज़न रखी है कि वो दस परसेंट स्टूडेंट्स जो एडमिशन लेगा वो स्पेशल नीड स्टूडेंट्स होंगे। तो अगर वो दस परसेंट बच्चे अपने पास स्पेशल नीड स्टूडेंट्स रख रहा है तो उसके पास दस परसेंट Physical Resources ऐसी होनी चाहिए जो उन फिजिकली हैंडीकैप्ड, उन स्पेशल नीड स्टूडेंट्स के लिए यूज़फुल हो। अगर उस स्कूल के पास सिर्फ टू परसेंट रिसोर्सेज हैं तो क्या वो रिक्वायरमेंट्स फुलफिल कर पाएगा स्पेशल नीड स्टूडेंट्स की? बिल्कुल भी नहीं कर पाएगा। इसलिए जैसा स्कूल है, जितनी उनके पास रिक्वायरमेंट है, उसी के अकॉर्डिंग उनके पास मटेरियल अवेलेबल होना चाहिए। मैं यहाँ पे सिर्फ स्पेशल नीड स्टूडेंट्स की बात नहीं कर रही, नॉर्मल स्टूडेंट्स की भी बात कर रही हूँ। अब एनसीएफ के अकॉर्डिंग जो है वो क्लास में स्टूडेंट टीचर रेशो होनी चाहिए one ratio thirty. It means एक टीचर जो है वो थर्टी स्टूडेंट्स को पढ़ाएगा। बट अगर इंस्टीट्यूशन कोई स्कूल है वो एक टीचर के पीछे थर्टी की जगह फोर्टी स्टूडेंट्स रख रहा है, तो क्या वो दस एक्स्ट्रा बच्चों की रिक्वायरमेंट्स को पूरी तरह से फुलफिल कर पा रहा है या नहीं? सिटिंग अरेंजमेंट प्रॉपर है, बच्चे आराम से बैठते हैं क्लास में, लाइटनिंग प्रॉपर है या नहीं है, फैंस अवेलेबल हैं, फैंस अच्छी तरह चल रहे हैं, ये सारी चीज़ों का ध्यान रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और TQM इस चीज़ के ऊपर पूरा फोकस करता है। The needs of physical resources are assessed on the basis of, एक इंस्टीट्यूशन को कितनी रिसोर्सेज चाहिए वो कैसे पता चलेगा? वो डिपेंड करता है size of strength of incoming students, कितने स्टूडेंट्स उस स्कूल में एडमिशन ले रहे हैं या कितने स्टूडेंट्स उस स्कूल में पढ़ रहे हैं। साइज ऑफ फैकल्टी, टीचर्स कितने हैं वहाँ पे। Norms regarding physical resources prescribed by concerned authority. Generally schools में जो है वो बोर्ड की परमिशन लेनी पड़ती है, जैसे जनरली सीबीएसई बोर्ड होता है और अपना स्टेट बोर्ड कोई भी हो सकता है, पी एच, पी एस सी भी हो सकता है, एच एस सी भी हो सकता है, हर स्टेट का अपना बोर्ड होता है। तो उन्होंने भी रिक्वायरमेंट्स लिखी हुई होती हैं कि इतने स्टूडेंट्स हैं तो इतनी रिसोर्सेज आपके पास होनी चाहिए। तो उस स्कूल को उन रिक्वायरमेंट्स को भी फुलफिल करना ज़रूरी है, उसके अकॉर्डिंग उनके पास एडिक्वेट Physical Resources होने चाहिए। ठीक है, next point, safety and security. ये तो सबसे इम्पॉर्टेंट पॉइंट है कि आपके स्कूल में बच्चे आ रहे हैं, पेरेंट्स उनको भेज रहे हैं, तो आपकी ये रिक्वायरमेंट बनती है कि आपका स्कूल जो है सेफ और सिक्योर हो, सिक्योर हो बिल्कुल अच्छी तरह से। TQM not only ensures availability of required resources, TQM सिर्फ और सिर्फ ये नहीं कहता कि रिसोर्सेज आपके पास हों, बल्कि it also ensure that all these resources are safer for the students. ये सारी रिसोर्सेज जो हैं वो आपके बच्चों के लिए, आपके स्टूडेंट्स के लिए सेफ हों। ठीक है, प्रॉपर सेफ्टी कैमरास, कैमरास आजकल इंस्टॉल करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो चुका है हर एक इंस्टीट्यूशन के लिए।
इक्विपमेंट्स, प्रॉपर इक्विपमेंट्स, जैसे कि अगर सीढ़ियाँ हैं तो सीढ़ियों के साथ रेलिंग ज़रूर लगी हुई होनी चाहिए थी कि बच्चा वहाँ से गिर ना जाए। प्रॉपर रैंप बने हुए होने चाहिए, कॉरिडोर्स प्रॉपर बने हुए होने चाहिए। अगर कोई एरिया आपके स्कूल का अंडर कंस्ट्रक्शन है तो वहाँ पे प्रॉपर नोटिस लगा हुआ होना चाहिए और जो कंस्ट्रक्शन वर्क है वो आफ्टर स्कूल होना चाहिए। ये नहीं है कि स्कूल चल रहा है और बीच में ही कंस्ट्रक्शन का काम वहाँ पे कराया जा रहा है, वो ख़तरनाक हो सकता है स्टूडेंट्स के लिए, ठीक है। फिर फायर अलार्म्स प्रॉपर इंस्टॉल होने चाहिए इंस्टीट्यूशन में। बाय चांस अगर आग लगने के चांसेस हुए या लग गई तो किस तरह बच्चों को सेफली स्कूल प्रेमिसेस में से बाहर निकालना है, ये सारी चीज़ों की तरफ ध्यान देता है टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट। वो इंश्योर करता है कि ये सारी फैसिलिटीज़ स्कूल के अंदर अवेलेबल हैं। Next point, economy in the use of electricity. TQM कहता है कि इलेक्ट्रिसिटी है तो उसको प्रॉपरली यूज़ करो। कैसे? Maximise the use of day light. Schools तो भाई दिन में ही होते हैं, सुबह मॉर्निंग सेवन थर्टी थर्टी से अगर स्टार्ट हो रहा है तो गर्मियों में अप्रॉक्सीमेटली वो टू ओ क्लॉक या टू थर्टी तक स्कूल जो है वो वर्क करते हैं। और डे लाइट जो है उसको यूज़ करना चाहिए मैक्सिमम टू मैक्सिमम। लाइट्स को कम यूज़ करना चाहिए, खिड़कियाँ खोलनी चाहिए क्लासरूम्स की, ताकि जो है वो नेचुरल लाइट जो है वो क्लासरूम्स तक पहुँचे। फिर keep all the windows open, windows को ओपन रखना चाहिए, क्रॉस वेंटिलेशन होती रहे, सफोकेशन क्लासरूम्स में बिल्कुल ना हो। Modify group lightning switches to individual switches, मतलब कि स्विच बोर्ड पे जितने भी स्विच लगे हुए हैं वो एक स्विच जो है वो एक ही लाइट के लिए हो कि उसको ऑन किया और लाइट नंबर वन जो है वो जग गई। ये ना हो कि एक ही स्विच के साथ उस रूम की सारी लाइट्स कनेक्टेड हैं। हमें सिर्फ एक लाइट की ज़रूरत है, हमने स्विच ऑन किया और रूम में चार लाइट्स लगी हुई हैं, वो चारों की चारों जल रही हैं। ऐसा नहीं होना चाहिए। एक स्विच एक ही इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस को, इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट को डेडिकेट होना चाहिए। सपोज़ करो अब फैंस जो हैं वो उस क्लास में फोर फैंस हैं और वो सारे के सारे फैंस एक ही बटन के साथ कनेक्टेड हैं, तो फिर ये तो बात गलत है ना। एक फ़ैन को एक ही बटन के साथ कनेक्ट करना चाहिए। Keep light bulbs keep light bulbs and light fitting clean to maintain optimum lightning performance. Light buttons को और फिटिंग्स को प्रॉपरली क्लीन करना चाहिए ताकि उनकी लाइफ जो है वो बढ़े। अगर उनको क्लीन नहीं किया जाएगा, धूल मिट्टी इकट्ठी होगी और उनकी जो लाइफ है वो कम हो जाएगी। इसलिए use C F L, L E D bulbs and tube lights. ये तो काफ़ी ज़्यादा प्रमोशन होता है इन चीज़ों का, हम भी टीवी पे देखते हैं कि सी एफ एल यूज़ करिए, एल ई डी बल्ब्स यूज़ करिए, क्योंकि इनकी लाइट कंजम्पशन नॉर्मल बल्ब्स की या ट्यूबलाइट से कम होती है, इसलिए इनको यूज़ करना चाहिए। फिर proper wiring is done to avoid short circuit, और वायरिंग प्रॉपर होनी चाहिए, शॉर्ट सर्किट के चांसेस बहुत ज़्यादा कम हो जाते हैं विद प्रॉपर वायरिंग। ये सारी चीज़ें ज़रूरी हैं और TQM इनके ऊपर फोकस करता है with reference to physical resources. फिर है सुपरविजन। अब हमने Physical Resources अप्लाई की, उनको रेगुलरली चेक करना भी ज़रूरी है। Under TQM regular supervision of physical resources is done. Regular basis के ऊपर वीकली चार्ट्स बनते हैं, रिपोर्ट्स बनती हैं Physical Resources को लेके कि प्रोजेक्टर सारे वर्क कर रहे हैं या नहीं, जितने भी एक्वा गार्ड हमारे school में लगे हुए हैं वो प्रॉपर वर्क कर रहे हैं, किसी में कोई प्रॉब्लम तो नहीं आ रही, पार्क प्लेग्राउंड जो है वो उसकी घास डेली बेसिस पे काटी जा रही है या हफ्ते में दो बार उसको जो है वो क्लीन आउट किया जा रहा है ताकि हमारा प्लेग्राउंड अच्छा रहे और बच्चे जब खेलने जाएँ तो उनको कोई प्रॉब्लम ना हो। ये सारी चीज़ों का ध्यान रखना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। If there is requirement of repair they are undertaken immediately. अगर किसी इक्विपमेंट को देख के ये लगता है कि इसमें प्रॉब्लम है, ये ख़राब हो सकती है, तो इमीडिएटली उसकी रिपेयरिंग करा दीजिए ताकि ख़राब होने के चांसेस कम हो जाएं। If there is need of replacement it is also considered. अगर हमें लग रहा है कि ये पर्टिकुलर फ़ैन जो है वो प्रॉपरली वर्क नहीं कर रहा, ठीक भी करा दिया फिर भी वर्किंग सही नहीं है, तो उनको रिप्लेस कराना भी बेटर है। ये सारी ड्यूटीज़ जो हैं वो सुपरवाइजर्स की होती हैं और वो ये सुपरविजन कैसे करते हैं, तीन मेथड्स हैं। पहला डायरेक्ट सुपरविजन, वो खुद चेकिंग करते हैं कि सारे इक्विपमेंट्स वर्क कर रहे हैं। Second, oral observations from others, उन्होंने अपने पीयर्स को अपनी अलग टीम बनाई है और हर एक को अलग-अलग डिपार्टमेंट दिया हुआ है। आपने प्रोजेक्टर्स चेक करने हैं, आपने लाइटनिंग चेक करनी है, आपने वाटर फैसिलिटी चेक करनी है, तो वो उनको ओरली बता सकते हैं कि हाँ जी ये प्रॉब्लम यहाँ पे आ रही है, इसको ठीक कर दो। या रिटन ऑब्जर्वेशंस भी देखी जा सकती हैं, जैसे कि टीचर्स को कोई प्रॉब्लम आ रही है, कोई कंप्यूटर यूज़ करते टाइम, लैब यूज़ करते टाइम, इंटरनेट की असेस में कोई प्रॉब्लम आ रही है, तो इस टाइम पे टीचर्स जो है वो रिटर्न में भी कंप्लेंट जो है वो कर सकते हैं। इस तरह सुपरविजन जो है वो काफ़ी सारी Physical Resources की ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन में हेल्प कर देती है। ठीक है, next point, user friendly. Resources जो है वो यूज़र फ्रेंडली होनी चाहिए, क्योंकि हमारे school में कई टीचर्स पुराने हैं और कई टीचर्स नए हैं। जो नए टीचर्स हैं वो तो टेक्नो फ्रेंडली हैं ही हैं, उनको टेक्नोलॉजी चलानी आती है, बट जो पुराने टीचर्स हैं उनके लिए थोड़ा डिफ़िकल्ट हो जाता है। इसलिए उनके लिए ऐसे इक्विपमेंट्स अवेलेबल होने चाहिए school में जो कि ईजी टू यूज़ हो। If projectors are introduced in classrooms, training is given to the teachers that how to use projectors. Teachers को बताना चाहिए कि प्रोजेक्टर्स को आपने कैसे यूज़ करना है, ताकि जब वो क्लास में पढ़ाने जाएं ना टीचर्स का टाइम वेस्ट हो ना स्टूडेंट्स का। उनको पता हो कि प्रोजेक्टर्स कैसे रन करने हैं और वो ईजिली उनको चला पाएँ। E books should be accessible to all students. आजकल हर स्कूल में इलेक्ट्रॉनिक बुक्स अवेलेबल हैं, स्कूल्स की वेबसाइट्स हैं जहाँ पे बुक्स, मटेरियल, नोट्स अवेलेबल होते हैं। तो ये सारे नोट्स सभी बच्चों के लिए एक्सेसिबल होने चाहिए। ये नहीं है कि क्लास के कुछ टॉपर्स हैं उनके लिए नोट्स अवेलेबल है, लाइब्रेरी बुक्स अवेलेबल है, बाकियों के लिए नहीं है। ऐसी चीज़ें बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। आजकल जो है वो स्नैप होमवर्क ऐप जो है वो बहुत पॉपुलर हो गया है। ये काफ़ी सारे स्कूल्स ने यूज़ की है, जिसमें क्या होता है, स्कूल की तरफ से बच्चे की लॉगिन आईडी पासवर्ड बना हुआ है, आप आईडी पासवर्ड डालिए ऐप के अंदर और एक दिन में स्कूल में क्या-क्या एक्टिविटीज़ हो रही हैं वो सारी उस ऐप में अपलोड होती हैं कि पीरियड वन में ये हुआ, पीरियड टू में ये हुआ, थ्री में ये कराया गया, प्लस आपके बच्चे की परफॉर्मेंस आज की कैसी थी, प्लस क्या होमवर्क मिला है, प्लस आज ये ये टेस्ट हुए और आपके जो बच्चे के इतने मार्क्स आए हैं उसके बीच में। और स्नैप होमवर्क ऐप लॉन्च तो कर दिया, तो ये स्कूल की ड्यूटी बनती है कि पेरेंट्स को बताया जाए कि ये ऐप क्या है, किस चीज़ के लिए इसका यूज़ कर सकते हो और कैसे यूज़ कर सकते हो। पेरेंट्स के लिए भी एक वर्कशॉप, एक सेमिनार अरेंज कराना स्कूल वालों के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ताकि पेरेंट्स की नॉलेज में ये चीज़ आए और वो अपने बच्चों के लिए इन रिसोर्सेज को यूज़ कर पाएँ। मेंटेनेंस, ये तो हम अपने घर में भी ये चीज़ फॉलो करते हैं कि अगर हमने कोई चीज़ ली है तो उसको प्रॉपरली मेंटेन करना ज़रूरी है। इसी तरह स्कूल में भी बहुत सारी रिसोर्सेज हैं और उनको प्रॉपरली मेंटेन करना ज़रूरी है। It is the process of preserving और keeping things in good conditions. अगर प्रॉपरली स्कूल की सफाई होगी, प्रोजेक्टर्स यूज़ हो चुके हैं उसको बंद कर दिया जाएगा तो ये चीज़ वेल एंड गुड है, नहीं तो चीज़ों के ख़राब होने के चांसेस ज़्यादा हैं। It demands expenses, energy and attention. जो मेंटेनेंस है वो डिमांड करती है खर्चे। एक्सपेंसेस का मतलब होता है खर्चा करना। एनर्जी मीन्स दिमाग लगाना कि क्यों ये प्रॉब्लम आई, अब इसको ठीक कराना है, रिप्लेस कराना है या नया लेना है, ये सारी चीज़ों में चाहिए हमारे, हमें एनर्जी। अटेंशन मीन्स हर एक चीज़ को एनालाइज करना, जिसके लिए स्कूल वालों ने सुपरवाइजर्स अपॉइंट किए होते हैं जो ये सारी चीज़ों को चेक करते हैं। Regular efforts are done. Regular efforts in supervisory teams के द्वारा किए जाते हैं। To report damage school facilities, कोई स्कूल की फैसिलिटी अगर डैमेज होगी उसके बारे में ये रिपोर्ट देते हैं मैनेजमेंट को, या रिपेयर, कोई फैसिलिटी है जिसको रिपेयर देने की ज़रूरत है। एक्वागार्ड था टॉप फ्लोर पे जो लगा हुआ, वो वर्क करना बंद कर गया है। अब गर्मियों का दिन है, बच्चे प्यासे हैं, बच्चों को पानी चाहिए होता है, इमीडिएटली उस एक्वागार्ड को ठीक करवाओ।
अगर वो ठीक नहीं होगा तो उसको रिप्लेस करके नया एक्वागार्ड लगा लो, ठीक है। Regular audit of physical resources is done. Audit का मतलब होता है चेक। जनरली हम कंपनीज के अकाउंट्स को हर साल ऑडिट कराते हैं, उसी तरह जो एक स्कूल की Physical Resources है उनकी रेगुलर चेकिंग होना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। Okay learners, this was all about. कुछ पॉइंट्स रह गए हैं जिनको हम अपने नेक्स्ट पार्ट में करेंगे। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक, शेयर और सब्सक्राइब का बटन ज़रूर प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहे। Thank you.